मुझे बदाईए कि एक व्यक्ति जिसने अपना लक्षे निर्धारित कर लिया और वो एक लिडर है अगला काम वो क्या करेगा एक्षिन प्लान करेगा कि यह लक्षे कैसे पुरा आप तो आप लोग लीडर्स हैं बहुत सारे लोग आपके साथ हैं तो होना यह चाहिए कि महिने की एक तारिक को हर महिने का लक्षे तैया होना चाहिए जो गोल है वो तीन तरह के होते हैं शोटम गोल मिटम गोल लॉंग टम गोल आपने खाथ देखा कि मुझे के देखे नबे लाग का घर चाहिएं पांच साल बाद तो पांच साल में जो आपकी यात्रा रहेगी वह अर महिने की रहेगी यह स्ञार हर महीने एक गोल होगा उस लक्षे को छोटे छोटे लक्षों को पूरा करते वोए आप अपना बड़ा लक्षे पूरा करेंगे तो पाँच साल का वो जो गोल है नपेलाग का उसको पहले पाँच मिट्टम गोलों में तोड़ोगे यानि वार्शिक गोल और ये जो गोल होगा ये विद कैलकुलेशन होगा कैसे होगा क्योंकि बड़ा पावर्फुल शब्द है प्लानिंग अगर आपकी प्लानिंग अच्छी नहीं है तो आप लक्षे हासिल नहीं कर सकते हैं और अगर आप लक्षे हासिल नहीं करेंगे तो लीडर की एक डाफिने तो अच्छा लीडर बहुत ही अच्छी प्लानिंग करता है और खुद भी चलता है और दूसरों को भी चलाता है और अंतिम में लक्षे हासिल करके छोड़ता है अच्छा लीडर कि डिक्ष्णरी में फेलियर शब्ट एक्जिस नहीं करता आप कहींगे भई ऐसा क्या फेल तो हो सकते हैं हां हो सकते हैं लेकिन लीडर फेल होने के बाद दुबारा कोशिश करता है फिर फेल हो जाये तो फिर कोशिश करता है फिर फेल होता है तो फिर कोशिश करता है और वो अपना तब तक कोशिश करता है जब तक वो जीत नहीं जा लेकिन फेलियर उसका अंत नहीं होता है। वह भागता नहीं है। फेलियर गीवप नहीं करता है। कि और जुद्वारियों को वो धानले कि जब थे जाल हैं अन्युदर कर से में होती जब तक वो जीतता नहीं वो हर failure में कमिया ढूंटा है error ढूंटा है गलतिया ढूंटा है उसको improve करता है तुबारा उटके खड़ा होता है और एक गुण उसके पास है उस गुण का नाम क्या है लिडर सास ही होता है लिडर फाइटर होता है इसमें वो कितनी बार भी गिर जाए उसका moral डाउन नहीं होगा क्योंकि वो उची उचा का स्वामी है वो positive attitude का स्वामी है वो हर हार में वो हर हार में एक positive बार ढूंटा है क्योंकि वे उसका character है, वे उसका चरित्र है, अगर वे चरित्र उसके पास होता हैं तो वї हार state लिकमगा जाता है, हार तो उसका खिलोना होता है, हार से तो वो खेलता है, और वो खुद भी केलता और अपनी team को भी खिलाता है, जितनी बार गिरेगा, उतनी बार उठेगा लीडर और उतनी बार दुगने ताकत से लड़ेगा और अल्टिमेटली जीत हासिल करेगा लीडर के डिक्शनरी में हार शक्त एक्जिस्टी नहीं करता है उसके लिए फेलियर हाईवे है सक्सेस का फेलियर सफलता की यात्रा में पढ़ने वाले कुछ पढ़ाव छोड़के उसके लिए कुछ भी नहीं है और उसकी लाइफ में फेलियर कम आए फेलियर ना आए यह इस बात पे निर्वर करता है कि वो प्लैनिंग कैसी करता है अब मेरा इसमें आपको बड़ा महतपूर्ण बिंदू है कहने के लिए एक लीडर ने अपने लक्षे के हिसाब से प्लैनिंग की अगर वो प्लैनिंग फेल हो गई तो इसका मतलब यह नहीं है कि लीडर खराब है मेरी बाद पर गोर करिये गए अगर एक लीडर ने एक लक्षे लिया और उस लक्षे के हिसाब से प्लैनिंग की और उसे काम किया और वो फेल हो गया इसका यह बिलकुल मतलब नहीं है कि वो लीडर खराब है लीडर रिजन्ट पर फोकस नहीं करता रिजन्ट सिर्फ एक डैरो मिटर है मेजर करने का कि सबलता मिली या नहीं मिली लीडर यात्रा पर फोकस करता है लीडर एफर्ट्स पर फोकस करता है वो देखता है कि पूरे महीने जो मैंने काम किया उसमें क्या कमी रह गई कि यह रिजन्ट आया वो result को पकड़ के सिर नहीं मारता उस यात्रा में फोकस करता है क्योंकि वो यात्रा उसे सिखाती है failure आपका सबसे बड़ा teacher है अगर आप fail होते हैं तो आप सीखते हैं अगर आप काम्याब होते हैं तो आप enjoy करते हैं दोनों में कोई loss नहीं है दुनिया में कोई भी महान विश्कार ऐसा नहीं हुआ जिसमें failure के मूह नहीं देखे हूँ अभी सरब जीची ने आपको अब्दुलकलाम का उधरन दिया अभी आपने मंगल ग्रह पे देखा कि हम एक और्बिटर वाले में जो लैंड करना था क्या नाम था उसका विक्रम उसमें काम्याब नहीं हुए तो क्या यह उनका failure है क्या लग्टा उन्होंने हाथ पे हाथ रखके बैठ गए हूँ वो फिर कोशिश करेंगे और ultimately चांद पे रोवट नहीं आदमी भी लैंड कराएंगे वो क्योंकि वो सच्चे लीडर है हार मानने वाले नहीं निराश होने वाले नहीं उनके पास वो सारी गोना जो थोड़ी दर पहले मने बताएंगे वो पोस्टिव उर्जा के स्वामी है वो चलित्रवान है वो उर्जावान है पॉस्टिव एटिटूड वाले लोग हैं, मैत्व कांशी हैं, वो हर बार गिरेंगे, हर बार उठेंगे, कितने भी आंधियां चलें ये दिये कभी नहीं भुझेंगे, ये लीडर की क्वालिटी होती है, तो एक लीडर अपने लक्षे के हिसाब से बहतरीन प्लानिंग करता है, और उस प्लानिंग पर काम करता है, फेल होता है, तो प्लानिंग को और इंप्रूव करता है, अपनी गलतियों से सीखता है, अगली बार और बहतर प्लान बनाता है, और बहतर प्लान बनाके फिर परिया एक और फुर्ण है leder का लिख लिख लिशे clear है अग्ला फुर्ण leder का जो होता है वो ये है कि एक leader एक लक्षे को हासिल करने के लिए एक professional approach रखता है तो अग्ला फुर्ण है professional approach इसको आप बोलेंगे पेशेवर द्रिष्टी कौन इसका क्या मतलब है आप जो प्लानिंग करेंगे अगर आप उसमें प्रोफेशनल अप्रोच नहीं रखेंगे तो फेलियर की संभावनाएं बढ़ जाएंगे लोग कोई काम दो वजाओं से करते हैं एक काम करते हैं वो मरुणजन के लिए और एक काम करते हैं कोई मुकाम हासिल करने के लिए उधारन है क्रिकेट का आप जब गलियों में अपने कपड़े दोने वाली थापी से क्रिकट खेलते हैं तो ये आपको हैपिनेस देगा क्या देगा हैपिनेस खुशी देगा लेकिन अगर आपका लक्षे है कि आपको भारत वर्ष की रास्टिय टीम में सचिन तंदिलकर के साथ मिलके बैटिंग करनी है धोनी की कप्तानी में बैटिंग करनी है विराट कोली के साथ खेलना है तो उस लक्षे के लिए जो आपने योजना बनानी है वो पेशेवर चाहिए, प्रोफेशनल चाहिए गली में खेलके नहीं मिलेगी क्लियर है? यह सार क्लियर है? यह सार तो आपको भी यह प्रोफेशनल प्लानिंग करनी पड़ेगी और प्रोफेशनल टूल्स का इस्तामाल करना पड़ेगा अब प्रोफेशनल टूल्स से मेरा क्या मतलब है? इन बातों को लिख ले ना संजे वर्मा जी, सरब जी जिस पर प्रशन बूचेंगे आपको कीजिए, तो पहला प्रोफेशनल नजरिया है टेक ट्रेनिंग, ट्रेनिंग लीजिए, दूसरा है कि आपको प्रोफेशनल ड्रेस कोड करना चाहिए, यानि अपने बिंदनस के साब से जो dress code हो वो पहनना चाहिए आपकी body language आपके business के मताविक होनी चाहिए इसके लिए आप body language की training कीजिए आपको सारे rules की respect करनी चाहिए जो भी organization के rules है ethics है, अचार सहिता है जो भी आपको नियम, काईदे, कानून बताए गए है उसके मताविक आपको काम करना चाहिए अगर आपके team है उसमें भी आप मिल जुलकर कुछ नियम, काईदे बनाईए और एक बार जब आपने नियम, काईदे बना दिये चाहिए आप ही की अध्यक्षता में वो नियम बने है और एक leader जब एक बार सारे नियम काईदे बना देता है तो वो उसकी respect करता है और उन काईदों को अपने से भी उपर मानता है ये वैसी बात है दोस्तों अगर हमारे देश का कोई परधान मंत्री है संसत में बैठ कर सारे के सारे परजाद वारा चुने हुए नमंदे परधा उस संविधान से उपर नहीं है क्या है क्या तो एक लीडर जब अपनी छोटी से टीम में बैठ कर कोई नियम और कानून बनाता है तो वो उसकी टीम का संविधान है तो ये लीडर की जिम्मेदारी बनती है कि सबसे पहले वो उस संविधान की खुद रिस्पेक्ट करे और वो संविधान उस से उपर नहीं है अगर उस लीडर से कुछ गल्ती होती है तो वो संविधान के मुताबिक अपनी उस गल्ती को सविकार करे ये नहीं क्या रहे मेरे पही नियम लागो नहीं होता तो प्रोफेशनल लीडर्स नियमो की रिस्पेक्ट करते हैं और उन्हें फोलो करते हैं नो नेपोटिजम नो फेवरिजम कोई भी अच्छा लीडर नेपोटिजम क्या होता है भाई बतीजा बाद नेपोटिजम को हिंदी में कहते हैं बाई बदीजाबाद, आपके नेटवर्क में हो सकता आपका सगा बाई, आपका कजन, आपका चाचे का लड़का, आपका बहुत प्रिये मित्र, आपके साथ काम करता हो, लेकिन आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, आप लीडर हैं, और लीडर न्याय प्रिये होता है, कभ अंदर मिसाल है इंटिग्रेटी की, अखंड़ता की मिसाल है, तो अच्छा लीडर कभी नेपोडिजम नहीं करता, अच्छे लीडर जो व्यक्ति योग्य हैं, उन्ही को उपादिया, उन्ही को प्राइस और उन्ही को मुख्य सीटों पर बिठाते हैं, जस्टिस, अच्छा लीडर नयाय करता है, फॉलो एथिक्स, रूल्स और रेगलेशन, जो प्रेशेवार और प्रोफेशनल लीडर है, वो कंपनी के एथिक्स, रूल, रेगलेशन को फॉलो करता है, फॉलो अपलाइं, अच्छा प्रोफेशनल लीडर अपनी अपलाइं को सम्मान देता है और फ अपनी अप्लाइन का सम्मान करता है, अपनी कंपनी का सम्मान करता है, ये उसका धर्म है, ये उसका फर्ज भी है, आप में से कुछ लोग होंगे जो कहेंगे, अगर मेरी अप्लाइन खराब है, मेरी अप्लाइन मेरे से गलब करती है, तो क्या करों? आप किसके लिए लीडर हैं, डाउन लाइन के लिए की अपलाइन के लिए, आपको अपने एक्शन में इस बात का ख्याल रखना है कि कोई भी ऐसा काम जो आप करते हैं और उसकी वज़ा से आपकी डाउन लाइन का लक्षे खराब होता है तो आप अच्छे लीडर नहीं एक अच्छा लीडर सेक्रिफाइस करने वाला भी होता है एक अच्छा लीडर वो होता है जैसे हमने एक गुण बोला जो दूसरों की मदद करता है तो सबसे पहले आपको किसकी मदद करने है आपकी डाउन लाइन की आपको उनका जीवन बदलना है और अगर उनके जीवन को बदलने के लिए अगर आपको ऐसा उधारन प्रस्तुत करना पड़ता है जो आपको करना चाहिए क्योंकि यह अपवाद है कि आपकी अप्लाइन खराब है वो सकता है आपकी डाउन लाइन की अप्लाइन खराब ना हो जब आप अपनी अप्लाइन की बुराई करते हैं डाउन लाइन के आगे तो आप downline को ये संसकार देते हैं, सिखाते हैं कि applying की बुराई करनी चाहिए आपकी team का culture बहुत important होता है मैं अगले भाग में उसके बारे में बात करूँगा तो इसलिए एक professional networker कभी भी अपनी applying का, अपनी company का अपनी downline के सामने बुराई नहीं करते क्योंकि इससे एक नियम और तूटता है वो नियम क्या है? कि leader positive attitude का वेक्ति होता है जब आप कोई नकरात्मक बात करते हैं तो आप इस नियम को तोड़ते हैं जिसका मतलब है आप अपकी leader नहीं होए positive attitude वाला वेक्ति हर बात में positive बात डूनता है इसके बाद next चीज मैं यह नहीं कहा रहा हूँ आप अपलाइन के अत्याचारों को सही है उसके लिए आप सही platform पर बात कीजिए मगर downline वो platform नहीं है downline को तो आप से सिरफ और सिरफ सिरफ और सिरफ positive उरजा चाहिए ठीक वैसे ही जैसे माँ खुद bookie होती है मगर बच्चों को नहीं बताती कि मैं bookie हूँ उन्हें खाना के लाती है तो अच्छा लीडर वो ही होता है जो अपनी downline को वो देता है जो उसको चाहिए सफलता के लिए और कुछ नहीं अच्छा लीडर proper documentation and record रखता है अच्छा लीडर professional लीडर सारे documentation रखता है सारे record रखता है proper follow करता है और उन document से report त्यार करता है और उसको पढ़ता है जो downline पीछे रह गई है उनको motivate करता है अच्छा लीडर अच्छे से training लेके skill होता है और अपनी downline को भी skill करता है skill का मतलब काम में कोशल बनाना कुछ technical tool सीखने पड़ते हैं तो एक professional लीडर वो सीखता है जैसे आज computer का यूग है आज IT का यूग है अगर आप इस बदलाव को समझेंगे नहीं तो पीछे रह जाएंगे अच्छा लीडर इसको एक करांथी की तरह लेता है और वो जानता है professional लेडर जानता है कि मेरी team में जो जो लोग computer सीखेंगे उनके जीवन में बदलाव आएगा इसलिए पहले वो खुद एक lamp बनता है यानि खुद computer के लिए ज़रूरी जो सीखना है सीखेगा और उसके बाद downline को good training दे दे के उने सिखाएगा और उसके बाद उने भी बोलेगा कि आप भी सिखाओ ताकि लोगों के जीवन में बदलावाए तो ये एक professional leader की के गुण है अभी presentation का first part खतम हुआ है एक अच्छा leader के बनने के लिए कौन से गुण होने चाहिए भाग दो है create chain of lamp दूसरे बाग में हमें सीखना है कि हम जीवन दूसरों का कैसे बन लेंगे कैसे लोगों को ऐसे ही leader बनाएंगे वो भी मैं बात करूंगा